देश भर में लोगसवा चुनाब होने हैं और इसकी तैयारे भी हर हाल में की जा रही है जहां एक तरफ मुखे मंतरी नितीश कुमार भी लोगसवा चुनाब को लेकर पूरी तैयारी कर रहे हैं फिर वो पुर्व सांसद हो या फिर विधायकों हो या फिर विधान परिशद हो सबसे मुलाकात कर रहे हैं जहां मुखे मंतरी नितीश कुमार महीने में दूसरी बार अपने सांसद विधायकों से मुलाकात कर रहे हैं कि राजनीती करवट बदल रही है आने वाले दिनों में क्या होगा इसके बारे में सटिक कुछ कहना पाना मुश्किल है पर अनुमान तो लगाया जा रहा है कि CM नितीश कुमार ने महीने भर के अंदर दूसरी वार अपने पुर्व सांसदो और MLA और MLC से मुलकात की इंडिये से जद्यू के अलग होने के बाद भाव से राजसभा और उपसभापती की भूमी का निभा रहे पार्टी के राजसभा सदर्श हरिवंश नरायन सिंग भी अकेले में नितीश कुमार से मुलकात कर गया है इस भी शनिवार को पटना पहुँशे केंद्रिये मंत्री अठावले तो नितीश कुमार के एंडिये छोडने से इतने दुखी है कि उन्होंने फिर से लोटे आने का ओफर दे दिया है भले ही रामदास का कहना हो कि कोई मायनों में मुख्यमंत्री नितीश कुमार एंडिये में अगर नहीं आते हैं तो ये मायना नहीं रखा जाएगा क्योंकि बीजेपी ने नितीश के लिए एंडिये से लोटने की संभावनाओं पर विराम लगा दिया है पर राजनीती के जानकार मानते हैं कि अब के समय में कौन नेता क्या करता है और क्या करता है इसका कोई मायना नहीं रहा महरास्ट्र इसका ज्वलत उधारन है जिस तरह से चाचा शरत पवार का हाथ पकड़ कर भतीजे अजीद पवार ने राजनीती की रह पर चलना सीखा शिवसेना से भी सिवसेनिकों को कैडर खड़ा किया है उनी कैडर से एकनाश शिंदे ने शिवसेना के संस्थापक बाला साहब ठाकरे के बेटे उद्दव ठाकरे को पठकनी दे दी जहां तक नितीश कुमार का सवाल है तो उनके लिए महागटबंदन छोड़कर इंडिये मे शेरे जनक बात नहीं होगी इसलिए भी पहले वे ऐसा करते रहे हैं इसी खेमे में तो कभी उस खेमे में भटकने की उन्हीं की आदत रही है नितीश कुमार की कुरसी पर तो खत्रा उसी दिन खड़ा हो गया था जब उन्होंने महागटबंदन का हिस्सा बनने का फैसला ल कुमार को बड़ा सब्ज वाग दिखाया है उन्होंने कहा है कि वे विपक्ष की ओर से पीएम पद के उमिदवार बने बिहार में जो साथ दल तब जीतन राम मांची की पार्टी हम भी महागटबंदन में थी आपको समर्थन दे रही है वे तो यकीनन आपके साथ रहेंगे बाकी आप दूसरे विपक्ष दलों के नेताओं से मिलकर आगे बढ़ें हाला कि इस तरह की कई आधिकारिक व्रिफिंग आरजेडी से की ओर से नहीं की गई है लेकिन घटनाओं की कड़ियों को जोड़े तो आप इसके नतीजे पर पहुंच जाते हैं आरजेडी के प्रदेश सध्यक्ष लालू प्रशाद यादब के पुराने सहियोगी जगदानन सिंग ने मीडिया के सामने कहा था कि नितीज जी को पीम बनने के लिए लालू जी ने जीत का टीका लगा दिया है इसलिए अब उनके पीम बनने में कोई रुकावट नहीं केंदर कुमार, गुजराल, वीपी सिंग और कई लोग जो हैं लालू प्रशाद यादब के पास आए हैं और लालू प्रशाद यादब ने उन्हें टीका लगाया है उन्हें आशिरवाद दिया है और उन्हें पीम भी बनाया है जगदानन सिंग का ये बयान भी आरजेडी की मन्शा जाहिर करने के लिए काफी था अब 2024 के लोग सवा चुनाब को लेकर रन्नीती बनाई जा रही है जहां 2024 के चुनाब को लेकर हर पार्टी हर एक प्रयास कर रही है तो वहीं दूसरी तरफ मुख्यमंतरी नितीश कुमार एंडिये का साथ छोड़ कर बिहार में बंदन दल के साथ शामिल हो गए है तो वहीं दूसरी तरफ कई बार ये बयान भी निकल कर सामने आती है कई बार लोग बीजेपी की तरफ से आकर कहते हैं अगर मुख्यमंतरी नितीश कुमार एंडिये में वापस आना चाहते हैं तो आ सकते हैं वहीं दूसरी तरफ अगर ह तो लोग को साथ कहना है कि अब किसी भी हाल में नितीश कुमार को हम इंडिये में शामिल नहीं करेंगे। लेकिन राजनीती कुछ ऐसे ही होती है कि अगर कोई भी विपक्ष किसी भी पार्टी में अगर सत्ता के लिए आना चाहे तो कोई भी हात बढ़ाता है और उस हात को सामने वाले लोग ठाम लेते हैं। बीजेपी को केंदर से हटाना है ना कि उन्हें प्यम पद के लिए कुरसी के लिए ये सारी राजनीती करनी है। फिलहाकलेस ख़वर में इतना ही अनिक अब्रेट स्किल देखते रहें निउस फोरनेशन।